हे स्टूडेंट्स, हमने अपने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि कैसे हम लोग इमेजिनरी लाइंस का यूज़ करते हैं ग्लोब में प्लेसेस को लोकेट करने के लिए। मैंने आपको बताया था कि जो डायरेक्शंस जो हमें मैप पे यूजुअली प्लेसेस बता देते थे, बट जब ग्लोब की बारी आती है तो हमारे डायरेक्शंस फेल हो जाते हैं, हमारे डायरेक्शंस नहीं बता पाते कि प्लेस कहाँ पे है। ठीक है, तो हमने पढ़ा था उसके लिए हम इमेजिनरी लाइंस यूज़ करते हैं, और वो भी हमने पढ़ी थी जो नॉर्थ टू साउथ रन करती हैं, जो ऐसे रन करती हैं उनको हम कहते थे लॉन्गिट्यूड, और ये वर्टिकल लाइंस थी। और जो ईस्ट टू वेस्ट रन करती हैं इनको हम कहते थे lattitudes, और ये हॉरिजॉन्टल लाइन थी। आगे बच्चों हम lattitudes के बारे में आज पढ़ेंगे। उससे पहले आपको आपकी नोटबुक वर्क के बारे में बता दें। बच्चों एक न्यू नोटबुक बना लीजिए, जब आप स्कूल वापस आएंगे तब वही आपकी नोटबुक कंसिडर की जाएगी और उसी पे बेस्ड आपको यूनिट टेस्ट के साथ मार्क्स भी दिए जाएंगे। ओके, और इस नोटबुक में आप हर लेक्चर में जो आपको इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स लगते हैं, जैसे for first lecture the important point was the imaginary lines that run from north to south are called longitudes and those run from east to west are latitudes. ये पॉइंट आप अपनी नोटबुक में लिख लेंगे। लेक्चर वन साइड में हल्का सा एल वन आप डाल दीजिएगा, जैसे ये आपका पेज है मान लीजिए न्यू नोटबुक का, यहाँ आप चैप्टर नेम डालेंगे, chapter two latitude and longitude. उसके आगे यहाँ पे आप साइड में लेक्चर वन मार्जिन में डाल सकते हैं और वहाँ पे आप ये फर्स्ट पॉइंट लिख देंगे। ठीक है, अब मैं लैटिट्यूड में आपको जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स लगे आप वो लिख सकते हैं। इसके बाद मैं आपको आपके चैप्टर की एक्सरसाइजेस डिस्कस कराऊंगी। ओके, तो let's start with latitudes. Latitudes क्या होता है बच्चों? Lattitudes वो इमेजिनरी लाइंस होती हैं जो ईस्ट टू वेस्ट रन करती हैं। This is our east direction. आपको डायरेक्शन सबको याद होंगे, फिर से बना देती हूँ आपके लिए। This is north, this is south, this is east and this is west. तो जो लाइंस ईस्ट से वेस्ट रन कर रही हैं, कह सकते हो राइट से लेफ्ट मूव कर रही हैं, उनको हम कहते हैं lattitudes. ठीक है, the distance between latitudes is equal. इन सबके बीच में आप डिस्टेंस देख सकते हो, इन सबके बीच में डिस्टेंस इक्वल है। जैसे यहाँ ज़ीरो है तो ये फिफ्टीन, फिफ्टीन डिग्री आप ऊपर जाओगे तो ये फिफ्टीन डिग्री नॉर्थ है, ऐसे ही जब फिफ्टीन डिग्री नीचे आओगे तो ये फिफ्टीन डिग्री साउथ है। आप देख सकते हो सबके बीच में डिस्टेंस इक्वल है। यहाँ fifteen, then again fifteen, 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 इस ऐसे फिफ्टीन फिफ्टीन डिग्रीज का डिस्टेंस है। इसको हम पैरेलल ऑफ lattitudes भी कहते हैं। पैरेलल लाइंस क्या होती हैं बच्चों? जो लाइंस कभी इंटरसेक्ट नहीं करती। जैसे अगर मैं आपको ये दो लाइंस बनाऊं, ये दो लाइन्स है हमारी। अगर मैं इसको थोड़ा आगे ले जाऊँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये लाइन इंटरसेक्ट करेगी। बट अगर मैं पैरेलल लाइंस बनाऊँगी तो आप उनको कहीं भी ले जाइए, उसको जितना भी आगे बढ़ा दीजिए, वो इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। ठीक है? अब हम पढ़ते हैं इक्वेटर क्या होता है। इन lattitudes में बच्चों, एक ऐसा लैटिट्यूड होता है, एक ऐसी लाइन होती है, एक ऐसी इमेजिनरी लाइन होती है जो अर्थ को इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देती है। आपको दिखाने के लिए मैं आपके लिए एक ऑरेंज लेकर आई हूँ। हमारी अर्थ की शेप इससे बहुत ज़्यादा मिलती है, राइट? अब हमें देखना है कि lattitudes क्या होते हैं। बच्चों, ये अर्थ है, मैं इसको ऐसे रखने की बजाय मैं इसको ऐसे रख रही हूँ। ये हमारी अर्थ है, ठीक है। अगर मैं इसको ऐसे इसमें हॉरिजॉन्टल लाइंस बनाऊं तो ये क्या हो जाएँगी, हमारे lattitudes हो जाएँगी। और जो लाइन इसको बीच से डिवाइड करेगी, मैं नाइफ लेके इसे बीच से काट दूँ जिसमें ऊपर का पार्ट और नीचे का पार्ट बिल्कुल इक्वल हो, तो उस लाइन को हम क्या कहेंगे, उस लाइन को हम कहेंगे इक्वेटर। उसको हम ज़ीरो डिग्री असाइन करते हैं। ज़ीरो इक्वेटर को हम क्या मान लेते हैं, ज़ीरो डिग्री। हम अपनी ईज के लिए उसे ज़ीरो डिग्री मान लेते हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूँ यहाँ पे, आगे से जब भी हम लैटिट्यूड वर्ड बोलेंगे तो मैं इसके साथ आपको क्या सोचना है माइंड में, हॉरिजॉन्टल लाइन सोचनी है। हॉरिजॉन्टल मतलब स्लीपिंग लाइन। जब मैं, मैं लैटिट्यूड बोलूँ तो आपके माइंड में क्या आना चाहिए, स्लीपिंग लाइंस प्लस वो पैरेलल होती हैं, और क्या होता है, मैं इनको पैरेलल्स भी बोलूँगी, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। इसके बाद जब आप एक्सट्रीम नॉर्थ या एक्सट्रीम साउथ में आ जाते हो, मीन्स अगर ये ऑरेंज है, मैंने इसको ऐसे देखा, सॉरी ऐसे देखते हैं, ठीक है, तो ये जो पॉइंट होगा सबसे ऊपर वाला, इसको आप क्या कहोगे, 90 डिग्री नॉर्थ। क्या कहेंगे हम लोग इसे, 90 डिग्री नॉर्थ। और जो सबसे नीचे पॉइंट होगा उसको हम कहेंगे 90 डिग्री साउथ। तो हमने ये तीन lattitudes या तीन पैरेलल्स पढ़े। पहला इक्वेटर जो जीरो डिग्री पे है, जो इसको बीच से कट करेगा, राइट, बीच से कट करेगा। फिर हमने पढ़ा 90 डिग्री नॉर्थ, जो नॉर्थ डायरेक्शन में सबसे ऊपर पॉइंट है उसे हम कहेंगे 90 डिग्री नॉर्थ, एंड जो साउथ डायरेक्शन में सबसे ऊपर पॉइंट, सबसे नीचे पॉइंट है उसे हम कहेंगे 90 डिग्री साउथ। तो this was about your latitudes. Next session में हम पढ़ेंगे स्पेशल lattitudes.